हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel education point में। तो आज की हमारी क्लास होने वाली है सामान्य विज्ञान से संबंधित एक महत्वपूर्ण क्लास, जिसमें हम सामान्य विज्ञान से संबंधित इंपॉर्टेंट वन लाइनर क्वेश्चन देखेंगे। और आज हमारी ये पहली क्लास होने वाली है जिसमें हम लगभग 200 से ज़्यादा वन लाइनर क्वेश्चन देखेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। तो आज हमारा पहला टॉपिक रहने वाला है कोशिका। ठीक है, तो पहला टॉपिक है हमारा कोशिका। कोशिका से संबंधित लगभग 30 से 35 हम वन लाइनर क्वेश्चन देखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले कोशिका की खोज किसने की? तो कोशिका की खोज किसने की थी? रॉबर्ट हुक ने। कब की थी? सोलह सौ पैंसठ में। और रॉबर्ट हुक के द्वारा खोजी गई कोशिका कौन सी कोशिका थी? एक मृत कोशिका थी। ठीक है, और सर्वप्रथम जीवित कोशिका की खोज किसने की थी? तो सर्वप्रथम जीवित कोशिका की खोज की थी आपके ल्यूवेनहॉक ने। ठीक है, तीसरा पॉइंट, कोशिका का शक्ति ग्रह किसे कहते हैं? तो कोशिका का शक्ति ग्रह कहते हैं आपके माइटोकॉन्ड्रिया को। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट, केंद्र की खोज किसने की? तो केंद्र की खोज की थी आपके रॉबर्ट ब्राउन ने। और है पांचवा पॉइंट, कोशिका की प्रोटीन की फैक्ट्री ये किसे कहते हैं? तो कोशिका की प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं आपके राइबोसोम को। ठीक है, छठा पॉइंट है आपके कोशिका का रसोई घर किसे कहते हैं? तो कोशिका का रसोई घर कहते हैं आपके हरित लवक को। ठीक है, तो ये वन लाइनर क्वेश्चन है, ध्यान रखना है आपको। ठीक है, तो आगे बात करते हैं अगले फैक्ट की। तो कोशिका से संबंधित सातवां महत्वपूर्ण क्वेश्चन, कोशिका की आत्मघाती थैली किसे कहते हैं? ठीक है, तो कोशिका की आत्मघाती थैली कहते हैं आपके लाइसोसोम को। आठवां बिंदु, कौन सी कोशिका वनस्पति तथा पशु दोनों में उपस्थित रहती है? तो सूत्रकणिका एक ऐसी कोशिका है जो वनस्पति कोशिका में भी पाई जाती है और पशुओं में भी पाई जाती है। ठीक है, और कोशिका का मुख्य भाग कौन सा है? तो कोशिका का मुख्य भाग होता है आपके केंद्रक। ठीक है, और केंद्रक में क्या पाया जाता है? तो केंद्रक में एक तो होता है डीएनए, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल, एक होते हैं आरएनए, राइबोन्यूक्लिक अम्ल, और एक होते गुणसूत्र। ये तीनों किस में पाए जाते हैं? केंद्रक में पाए जाते हैं। ठीक है, हरे पौधे की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो हरे पौधे की कोशिका भित्ति बनी होती है आपके सेल्यूलोज की। ठीक है, बारहवां बिंदु कौन सा है? सेल वॉल किसमें पाई जाती है? तो पादपों में पाई जाती है आपके सेल वॉल। ठीक है, तेरहवां बिंदु, सबसे बड़ी कोशिका है। तो सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? शतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका। ठीक है, और सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? तो सबसे छोटी कोशिका आपके माइकोप्लाज्मा।
ठीक है, इनके बारे में ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट बात करते हैं पंद्रहवें महत्वपूर्ण बिंदु की। तो पंद्रहवा बिंदु है आपके राइबोसोम मिलकर बने होते हैं। राइबोसोम किस किस से बने होते हैं? तो अभी हमने देखा था केंद्रक, केंद्रक में तो पाया जाता है डीएनए, आरएनए और गुणसूत्र, जबकि रा-, राइबोसोम किससे मिलकर बने होते हैं? तो एक तो आरएनए और एक प्रोटीन। ठीक है, केंद्रक के मुख्यतः कितने भाग होते हैं? तो केंद्रक के मुख्यतः चार भाग होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की थी? तो माइटोकॉन्ड्रिया की खोज की थी अल्टमैन ने, और अल्टमैन ने इसे क्या नाम दिया था? बायोब्लास्ट। ठीक है, बायोब्लास्ट नाम दिया था। जबकि माइटोकॉन्ड्रिया का नामकरण किसने किया था? तो माइटोकॉन्ड्रिया का नामकरण किया था बेंडा ने। ठीक है, उन्नीसवां पॉइंट है, कोशिका के अध्ययन को कहते हैं। कोशिका के अध्ययन को क्या कहा जाता है? साइटोलॉजी। ठीक है, और बीसवां पॉइंट है आपके, कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्थिति में कौन सा कार्य नहीं होता है? तो राइबोसोम का मुख्य कार्य आपके प्रोटीन का संश्लेषण करना। अगर कोशिका में राइबोसोम नहीं वो पाया जाएगा तो प्रोटीन का संश्लेषण नहीं होगा। ठीक है, तो राइबोसोम की अनुपस्थिति में कौन सा कार्य नहीं होता है? तो राइबोसोम की अनुपस्थिति में प्रोटीन का संश्लेषण नहीं होता है। ठीक है, जीव द्रव्य नामकरण किया था, तो जीव द्रव्य का नामकरण किसने किया था? पुरकिंजे ने। ठीक है, तो कोशिका से संबंधित 21 महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। आगे देखते हैं बाईसवें बिंदु की तरफ। तो बाईसवां बिंदु है हमारा, कोशिका में अकार्बनिक व कार्बनिक जो द्रव्य होता है उसका अनुपात क्या होता है? तो अकार्बनिक तथा कार्बनिक द्रव्य का अनुपात है इक्यासी पॉइंट उन्नीस। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है कि कोशिका अगर कोई सौ प्रतिशत कार्बनिक तथा अकार्बनिक द्रव्य से मिलकर बनी है तो उसमें अकार्बनिक द्रव्य तो इक्यासी प्रतिशत और कार्बनिक द्रव्य है उन्नीस प्रतिशत। ठीक है, तेईसवां बिंदु है आपके, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किया था तो स्वान तथा स्लीडेन ने। ठीक है, स्वान तथा स्लाइडेन ने कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। चौबीसवां पॉइंट, तारक काय पाया जाता है? तो केवल जंतु कोशिका में। ठीक है, पादप कोशिकाओं में तारककाय नहीं पाया जाता है। पच्चीसवां पॉइंट, कोशिका का यातायात प्रबंधक, ये किसे कहते हैं? तो कोशिका का यातायात प्रबंधक कहते हैं गोल्गी काय को।
छब्बीसवां पॉइंट, स्तनधारियों की आरबीसी में नहीं पाया जाता है। तो स्तनधारियों की आरबीसी में लाइसोसोम नहीं पाया जाता है। ठीक है, सत्ताईसवां पॉइंट है आपके, टमाटर का लाल रंग ये किसके कारण होता है? तो लाइकोपीन के कारण टमाटर का लाल रंग पाया जाता है। ठीक है, तो ध्यान रखना है इन पॉइंट के बारे में। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है बाईसवां पॉइंट ध्यान रखना है कि जीव द्रव्य में अकार्बनिक तथा कार्बनिक द्रव्य का अनुपात है इक्यासी पॉइंट उन्नीस होता है। ठीक है, और ये यातायात प्रबंधक के बारे में ध्यान रखना है कि कोशिका का यातायात प्रबंधक गोल्गी को कहा जाता है। ठीक है, आगे बात करते हैं। तो अब हम बात करते हैं अट्ठाईसवें पॉइंट की। तो पत्तियों का पीला रंग होता है, तो कैरोटीन के निर्माण के कारण पत्तियों का रंग कौन सा होता है? पीला होता है। तो पत्तियों में पीला रंग कैरोटीन के कारण आता है। जबकि पत्तियों का हरा रंग किसके कारण होता है? तो पर्णहरित के कारण या क्लोरोफिल के कारण। ठीक है, क्लोरोफिल के कारण पत्तियों का रंग हरा होता है, जबकि कैरोटीन के कारण पत्तियों का रंग पीला होता है। मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या होती है तो छियालीस गुणसूत्र होते हैं या तेईस जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं। ठीक है, वंशागति का वाहक किसे कहते हैं? तो गुणसूत्रों को वंशागति का वाहक कहा जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार हमारे कोशिका नामक टॉपिक पूर्ण होता है। अब हम देखते हैं अगले टॉपिक के बारे में। तो अगला टॉपिक है हमारा जीवधारियों का वर्गीकरण। तो जीवधारियों का वर्गीकरण आज का हमारा दूसरा टॉपिक है। ठीक है, तो इसका पहला पॉइंट है जीव विज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। तो जीव विज्ञान इस शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो लेमार्क तथा ट्रेविरेनस ने। ठीक है, तो इस क्लास में हम संपूर्ण एनसीईआरटी का निचोड़ आपके लिए लेकर आए हैं। तो क्लास के अंत तक आपको जरूर बने रहना है और ये आपके प्रत्येक एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो दूसरा पॉइंट है जीव विज्ञान के जनक, ये कौन है? अरस्तु। थर्ड पॉइंट, जंतु विज्ञान के जनक भी अरस्तु। चौथा पॉइंट, आधुनिक वर्गीकी के पिता कैरोलस लीनियस। ठीक है, कैरोलस लीनियस की ऐसी पुस्तक क्या है जिसने जीवधारियों को दो भागों में बांटा गया है? तो सिस्टेमा नेचर, ये किसकी पुस्तक है? कैरोलस लीनियस की।
ठीक है, जबकि वनस्पति विज्ञान का जनक किसे कहते हैं? थियोफ्रेस्टस को वनस्पति विज्ञान का जनक कहा जाता है। ठीक है, तो जंतु विज्ञान का जनक या जीव विज्ञान का जनक अरस्तु, जबकि वनस्पति विज्ञान का जनक थियोफ्रेस्टस। ठीक है, और आधुनिक वर्गीकी का पिता कहते हैं कैरोलस लीनियस को, और इसकी पुस्तक कौन सी है? सिस्टेमा नेचर। ठीक है, आगे बात करते हैं सातवें फैक्ट के बारे में। तो वैज्ञानिक नामकरण में पहला शब्द और दूसरा शब्द है, तो पहला शब्द तो है वंश का नाम, जबकि दूसरा शब्द है जाति का नाम। ठीक है, जैसे आम का नाम है मेजीफेरा इंडिका, तो पहले तो वंश का नाम है और दूसरा जो है वह जाति का नाम है। आठवां पॉइंट, रेशम कीट पालन को कहते हैं तो सेरिकल्चर। नौवां पॉइंट, मत्स्य पालन को कहते हैं तो पिसिकल्चर। दसवां पॉइंट, मधुमक्खी पालन को कहते हैं तो एपीकल्चर। ग्यारहवां पॉइंट, पुष्पों का अध्ययन को क्या कहते हैं तो एंथोलॉजी। बारहवां पॉइंट, फलों का अध्ययन को क्या कहते हैं तो पोमोलॉजी। तेरहवां पॉइंट, कवकों के अध्ययन को क्या कहते हैं तो माइकोलॉजी। सभी के बारे में ध्यान रखना है आपको। सेरिकल्चर रेशम कीट पालन, पिसिकल्चर मत्स्य पालन, मधुमक्खी पालन को कहते हैं एपीकल्चर, एंथोलॉजी कहते हैं पुष्पों का अध्ययन, पोमोलॉजी कहते हैं फलों का अध्ययन और माइकोलॉजी कहते हैं कवकों का अध्ययन। ठीक है, तो आगे बात करते हैं चौदहवें फैक्ट की। तो चौदहवें फैक्ट से स्टार्ट करते हैं। चौदहवां पॉइंट है आपके, शैवालों का अध्ययन को क्या कहते हैं तो फाइकोलॉजी। सर्पों का अध्ययन करते हैं उसको क्या कहते हैं तो ओफियोलॉजी। छिपकलियों के अध्ययन को क्या कहते हैं तो छिपकलियों के अध्ययन को कहते हैं सारोलॉजी। पक्षियों का अध्ययन ऑर्निथोलॉजी। कीटों का अध्ययन एंटोमोलॉजी और वृक्ष व झाड़ियों का अध्ययन डेंड्रोलॉजी। उन्नीस महत्वपूर्ण पॉइंट देख लिए हमने। प्रमुख अध्ययन किसे क्या कहते हैं ये भी ध्यान रखना है आपको। आगे बात करते हैं बीसवें फैक्ट की। तो कुछ वैज्ञानिक नाम, ठीक है, कुछ प्रमुख वैज्ञानिक नाम, जैसे आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? मेजीफेरा इंडिका। मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? होमो सेपियंस, जिसमें पहला तो ये है वंश का नाम, दूसरा है जाति का नाम। ठीक है, मेंढक का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो राना टिग्रिना। गाय का वैज्ञानिक नाम क्या है? बास इंडिकस।
पांचवा है मक्खी का वैज्ञानिक नाम मस्का डोमेस्टिका। धान का वैज्ञानिक नाम ओराया सटाइवा। सरसों का वैज्ञानिक नाम ब्रासिका कैम्पेस्ट्रिस। मटर का वैज्ञानिक नाम पीसम सटाइवम। ठीक है, तो ये प्रमुख वैज्ञानिक नाम है, इनके बारे में ध्यान रखना है, कई बार परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है ये। ठीक है, इससे भी मेंढक, मनुष्य, आम, मक्खी, धान, मटर, सरसों, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, आगे बात करते हैं देखो अगले फैक्ट की। तो इक्कीसवां फैक्ट है हमारा, पादप और जंतु के बीच की कड़ी है। तो पादप और जंतु इन दोनों के बीच की कड़ी को कहते हैं हम युगलिना। ठीक है, वर्गीकरण की आधारभूत इकाई है, तो वर्गीकरण की आधारभूत इकाई क्या है? जाति। ठीक है, कवकों की कोशिका भित्ति बनी होती है, तो कवकों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? काइटिन की। चौबीसवां पॉइंट, जीवाणु, साइनोबैक्टीरिया, आर्की बैक्टीरिया किस जगत के प्राणी हैं? तो मोनेरा जगत के प्राणी है ये। ठीक है, पच्चीसवां पॉइंट, शैवाल, मॉस, पुष्पीय व असपुष्पीय बीजीय पौधे हैं, वह किस जगत के हैं? तो ये पादप जगत के हैं। ठीक है, तो 25 महत्वपूर्ण बिंदु देख लिए। अब हम आगे देखते हैं छब्बीसवां बिंदु। ठीक है, तो छब्बीसवां बिंदु है हमारा नील हरित शैवाल संबंधित हैं, तो ये किससे संबंधित है? मोनेरा से। ठीक है, सत्ताईसवां पॉइंट, आलू एक प्रकार का है, तो आलू क्या है? एक प्रकार का कंद। अट्ठाईसवां पॉइंट, थैलोफाइटा वर्ग के पौधे होते हैं, तो थैलोफाइटा वर्ग के पौधे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मुख्यतः क्या होते हैं? ये जलीय होते हैं। ठीक है, और उनतीसवां पॉइंट बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार परीक्षा में पूछा गया है, जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ कौन सा है? तो जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ है आपके आर्थ्रोपोडा। ठीक है, तीसवां पॉइंट है, पौधे में अर्धसूत्री विभाजन के लिए उपयुक्त भाग हैं, तो अर्धसूत्री विभाजन कहाँ पर होता है? पौधे में परागकोश में। इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है कि पौधे में अर्धसूत्री विभाजन होता है आपके परागकोश में। इकतीसवां पॉइंट है, ऑक्टोपस किस संघ का जंतु है? तो ऑक्टोपस जो है वह आपके मोलस्का संघ का जंतु है। ठीक है, तो आगे बात करते हैं देखो, तो अब हमारा तीसरा महत्वपूर्ण बिंदु, पहला बिंदु कौन सा था?
कोशिका, दूसरा था जीवधारियों का वर्गीकरण। और अब हम बात करते हैं तीसरे महत्वपूर्ण बिंदु की। कौन सा बिंदु? पारिस्थितिकी। ठीक है, तो पहला पॉइंट है पारिस्थितिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया। तो पारिस्थितिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? रिटर ने। ठीक है, दूसरा पॉइंट है पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। तो पारिस्थितिकी तंत्र का शब्द शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? टेंसले ने। तीसरा पॉइंट, पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटक होते हैं, कौन कौन से? जैविक घटक तथा अजैविक घटक। ठीक है, इन दोनों पॉइंटों के बारे में ध्यान रखना है कि पारिस्थितिकी शब्द तो सर्वप्रथम दिया था रिटर ने, जबकि पारिस्थितिकी तंत्र यह शब्द दिया था टेंसले ने। चौथा पॉइंट, पारिस्थितिकी किसके बीच में पारस्परिक संबंध बनाता है? तो ये जीव और वातावरण के बीच में पारस्परिक संबंध बनाता है। पांचवा पॉइंट, विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है तो पाँच जून को। छठा पॉइंट, भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम ये कब लागू हुआ था? तो भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम लागू हुआ था उन्नीस सौ छियासी में। ठीक है, आगे बात करते हैं सातवें पॉइंट की। तो सातवां पॉइंट है हमारा विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस, ये मनाया जाता है बीस नवंबर को। आठवां पॉइंट, पारितंत्र में ऊर्जा का मुख्य घटक है तो सूर्य का प्रकाश। नौवां पॉइंट, मुख्यतः मैंग्रोव वनस्पति वाला ज्वारीय वन कहलाते हैं तो सुंदरवन डेल्टा। दसवां पॉइंट, समुद्र के किनारे की वनस्पति कहलाती हैं, ठीक है, तो लवणोद्भिद। ग्यारहवां पॉइंट, वे घटक जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं उसे क्या कहते हैं? उत्पादक। बारहवां पॉइंट, वे घटक जो अपना भोजन उत्पादक द्वारा बनाए गए भोजन पर निर्भर करते हैं तो उन्हें कहते हैं उपभोक्ता। ठीक है, तेरहवां पॉइंट, उपभोक्ता कितने प्रकार के होते हैं? तो तीन प्रकार के उपभोक्ता होते हैं। ठीक है, आगे बात करते हैं देखो अगले पॉइंट की।
पॉइंट है हमारा प्राथमिक उपभोक्ता के उदाहरण हैं तो गाय, भैंस, बकरी, ये आपके प्राथमिक उपभोक्ता के उदाहरण हैं। और प्राथमिक उपभोक्ता आपके कैसे होते हैं? शाकाहारी, शाकाहारी होते हैं। ठीक है, द्वितीयक उपभोक्ता के उदाहरण हैं कुत्ता, लोमड़ी, शेर, ये आपके द्वितीयक उपभोक्ता है। और द्वितीयक उपभोक्ता कैसे होते हैं आपके? मांसाहारी।
ठीक है, और तृतीयक उपभोक्ता के उदाहरण है तो मनुष्य। और मनुष्य कैसा होता है? सर्वाहारी, जो शाकाहारी भी होता है और मांसाहारी भी होता है। ठीक है, सत्रहवां पॉइंट है हमारा, कवक और जीवाणु किस वर्ग के अंतर्गत आते हैं? तो कवक और जीवाणु आते हैं आपके अपघटक में। ठीक है, अठारहवां पॉइंट, पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के लिए भारत में कुल वन क्षेत्र कितना अनुपात में होना चाहिए? तो तैंतीस प्रतिशत वन क्षेत्र होना चाहिए। ठीक है, उन्नीसवां पॉइंट, हाइड्रोफाइट कहते हैं तो एक जलीय पौधे को क्या कहते हैं? हाइड्रोफाइट कहते हैं। ठीक है, विश्व का सबसे अधिक तेजी से बढ़ बढ़ने वाला जल पादप है तो कौन सा है? जल हाइसिंथ। ठीक है, आगे देखते हैं, देखो तो अगला पॉइंट है हमारा, आगे टॉपिक देखते हैं, चौथा टॉपिक। इससे पहले हमने सबसे पहले कौन सा टॉपिक देखा था? तो पहला टॉपिक था हमारा कोशिका, दूसरा टॉपिक था हमारे जीवधारियों का वर्गीकरण, तीसरा टॉपिक था हमारे पारिस्थितिकी। अब चौथे टॉपिक की बात करें वनस्पति विज्ञान, और एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है जिसमें से हम लगभग साठ से सत्तर वन लाइनर क्वेश्चन देखेंगे। ठीक है, तो वनस्पति विज्ञान का पहला पॉइंट क्या है? कि वनस्पति विज्ञान का जनक कहा जाता है, तो थियोफिलास्टस को वनस्पति विज्ञान का जनक कहते हैं, जबकि जंतु विज्ञान का जनक कहते हैं आपके अरस्तु को। ठीक है, दूसरा पॉइंट क्या है? क्या हिस्टोरिया प्लांटेरम, ये पुस्तक के लेखक कौन थे? तो थियोफिलास्टस जो थे वह आपके हिस्टोरिया प्लांटेरम पुस्तक के लेखक थे। ठीक है, तीसरा पॉइंट है आपके पौधे में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया होती है, तो पौधे में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया ये कहाँ पर होती है? पत्ती में होती है। ठीक है, चौथा पॉइंट, झाड़ियों का अध्ययन किया जाता है, तो डेंड्रोलॉजी में झाड़ियों का अध्ययन किया जाता है। पांचवा पॉइंट, शैवालों का अध्ययन किया जाता है, तो फाइकोलॉजी में शैवालों का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, छठा पॉइंट, फूलों के संवर्धन के विज्ञान को कहते हैं, तो फूलों के संवर्धन के विज्ञान को कहते हैं हम फ्लोरिकल्चर। ठीक है, तो आगे देखते हैं सातवें पॉइंट से। सातवां पॉइंट है हमारे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में प्रथम स्थायी उत्पाद है, तो फास्फोग्लिसरिक अम्ल क्या है? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में प्रथम स्थायी उत्पाद है। ठीक है, आठवां पॉइंट, हरे प्रोटोजोआ को किस नाम से जाना जाता है? तो हरे प्रोटोजोआ जो है उन्हें किस नाम से जाना जाता है? तो पैरामीशियम। ठीक है, नौवां पॉइंट, क्लोरोफिल में कौन सी धातु पाई जाती है? तो क्लोरोफिल में पाई जाती है आपके एमजी धातु। ठीक है, दसवां पॉइंट, जल को जड़ों से पत्तियों तक पहुंचाता है। तो जल को जड़ों से पत्तियों तक कौन पहुंचाता है? तो जाइलम। जाइलम जो है वह आपके जल को जड़ों से पत्तियों तक पहुंचाता है। और फ्लोएम का कार्य है भोजन का निर्माण करना। ठीक है, बारहवां पॉइंट, सॉरी ग्यारहवां पॉइंट, प्रकाश संश्लेषण की दर सर्वाधिक किस प्रकाश में होती है? तो लाल प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण की दर सर्वाधिक होती है। ठीक है, बारहवां पॉइंट, नारियल में प्रकीर्णन की क्रिया होती है। तो नारियल में प्रकीर्णन की क्रिया किससे होती है? पानी के द्वारा। ठीक है, तेरहवां पॉइंट, जिन फलों का निर्माण केवल अंडाशय में होता है उन्हें क्या कहते हैं? तो जिन फलों का निर्माण केवल अंडाशय में होता है उन्हें कहते हैं सत्य फल। ठीक है, चौदहवां पॉइंट, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन निकलता है। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन कहाँ से निकलता है? पानी से। ठीक है, तो दोनों पॉइंट ध्यान रखना है आपको। जिन फलों के अंडा निर्माण केवल अंडाशय में होता है उन्हें कहते हैं सत्य फल, और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन निकलता है पानी से। ठीक है, आगे देखते हैं पंद्रहवें पॉइंट से। तो पंद्रहवा पॉइंट है हमारा, ऑक्सीन कैसा हार्मोन है? तो जो आपके ऑक्सीन है यह एक प्रकार का पादप हार्मोन है। सोलहवां पॉइंट, भोजन को पत्तियों से जड़ों तक पहुंचाता है। तो भोजन को पत्तियों से जड़ों तक कौन पहुंचाता है? फ्लोएम। और जाइलम किसका संवर्धन करता है? तो जाइलम जल का संवर्धन करता है। ठीक है, सत्रहवां पॉइंट, दूध से दही बनने में सहायक है। तो दूध को दही में बनाने वाला जीवाणु कौन सा है? लैक्टोबैसिलस। ठीक है, अट्ठारहवां पॉइंट, दूध के पाश्चरीकरण की खोज किसने की थी? तो दूध के पाश्चरीकरण की खोज किसने की थी? लुइस पाश्चर ने। ठीक है, उन्नीसवां पॉइंट, मृदा अपरदन को रोकने में सहायक होता है। तो मृदा अपरदन को रोकने में सहायक होता है आपके ब्रायोफाइटा। ठीक है, बीसवां पॉइंट, जिम्नोस्पर्म का सबसे छोटा पौधा है। तो जिम्नोस्पर्म का सबसे छोटा पौधा कौन सा है? जेमिया पिग्मिया। ठीक है, इक्कीसवां पॉइंट, प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है। तो प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है आपके सोयाबीन। ठीक है, आगे बात करते हैं अगले पॉइंट से, बाईसवां पॉइंट। बाईसवां पॉइंट है हमारा, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? तो लुइस पास्चर ने रेबीज के टीके की खोज की थी तथा पाश्चरीकरण भी इसी ने समझाया था। ठीक है, तेईसवां पॉइंट है, सबसे लंबा जीवित वृक्ष कौन सा है? तो सिकोया जो है वह सबसे लंबा जीवित वृक्ष है। ठीक है, चौबीसवां पॉइंट, सबसे बड़ा बीजांड होता है। तो साइकस में सबसे बड़ा बीजांड होता है। पच्चीसवां पॉइंट, कवक और शैवाल दोनों वर्ग के पौधों से मिलकर बना होता है। तो लाइकेन जो है वह कवक तथा शैवाल दोनों से मिलकर बना होता है।
छब्बीसवां पॉइंट, अफीम प्राप्त होती है तो कच्चों फलों के जो लेटेक्स होता है उससे क्या प्राप्त होती है? अफीम। सत्ताईसवां पॉइंट, जड़ की कोशिका में उपस्थित लवण को कहते हैं तो ल्यूकोप्लास्ट कहते हैं। अट्ठाईसवां पॉइंट, तंबाकू में सुगंध पैदा करने वाला बैक्टीरिया है तो बेसिलस मेगाथीरियम। ठीक है, बेसिलस मेगाथीरियम जो है वह आपके तंबाकू में सुगंध पैदा करता है। आगे बात करते हैं देखो तो उनतीसवें पॉइंट से। उनतीसवां पॉइंट क्या है? एकमात्र हार्मोन जो गैसीय रूप में पाया जाता है तो यह है आपके एथिलीन। ठीक है, तीसवां पॉइंट, अम्ल वर्षा के लिए कौन उत्तरदायी है? तो अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी है सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड। ठीक है, इकतीसवां पॉइंट, हरित गृह प्रभाव के लिए कौन उत्तरदायी है? तो हरित गृह प्रभाव के लिए उत्तरदायी है कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू। ठीक है, बाई बत्तीसवां पॉइंट, फलों का अध्ययन किया जाता है तो फलों का अध्ययन किया जाता है पोमोलॉजी में। तैंतीसवां पॉइंट, मरुस्थलीय पौधों के अध्ययन को कहते हैं तो मरुस्थलीय पौधों के अध्ययन को कहते हैं हम जीरोफाइट्स। चौंतीसवां पॉइंट, सबसे छोटा नग्न बीजी पौधा है तो जेमिया पिग्मिया जो है वह सबसे छोटा नग्न बीजी पौधा है। पैंतीसवां प्रश्न, सबसे छोटा पुष्प है तो सबसे छोटा पुष्प कौन सा है? उल्फिया। और सबसे बड़ा पुष्प है रेफ्लेसिया। ठीक है, दोनों के बारे में ध्यान रखते हैं कि सबसे बड़ा पुष्प तो रेफ्लेसिया है और सबसे छोटा पुष्प है उल्फिया। आगे बात करते हैं सैंतीसवें पॉइंट से, तो सैंतीसवां पॉइंट है हमारा सबसे बड़ा आवर्त बीजी पौधा है तो यूकेलिप्टस जो है वह आपके सबसे बड़ा आवर्त बीजी पौधा है। जबकि सबसे छोटा आवर्त बीजी पौधा कौन सा है? तो लेमना जो है वह सबसे छोटा आवर्त बीजी पौधा है। उनचालीसवें पॉइंट की बात करें तो पौधे का कौन सा भाग श्वसन क्रिया करता है? तो पत्ती जो है वह पौधे का श्वसन क्रिया का कार्य करती है। ठीक है, चालीसवां प्रश्न, वृक्षों की छाल पर उगने वाले कवक को कहते हैं को तो कार्टिकेल्स कहते हैं वृक्ष की छाल पर उगने वाले कवकों को। ठीक है, इकतालीसवां प्रश्न सॉरी पॉइंट, किस वृक्ष के तने की छाल से कुकेन निकलती है? तो कुकेन किससे निकलती है? सिनकोना जो वृक्ष है उसकी छाल से कुकेन निकलती है। बयालीसवां पॉइंट, सबसे बड़ा बीजांड होता है तो सबसे बड़ा बीजांड होता है आपके साइकस में। तिरालीसवां पॉइंट, प्रकाश संश्लेषण की दौरान कौन सी गैस निकलती है? तो प्रकाश संश्लेषण के दौरान आपके ऑक्सीजन गैस निकलती है। ठीक है, और सी ओ टू गैस ग्रहण की जाती है। ठीक है, आगे देखते देखो अगले पॉइंट को, चौवालीसवां पॉइंट, भारतीय वानस्पतिक सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय है तो ये आपके कोलकाता में है। ठीक है, पैंतालीसवां पॉइंट, पौधे के किस भाग से हल्दी पाया जाता है? तो पौधे के तने से हल्दी निकलता है। ठीक है, छियालीसवां पॉइंट, पौधे जो खारी पानी में होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो हेलोफाइट्स कहा जाता है उनको। सैंतालीसवां पॉइंट, वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो वन अनुसंधान संस्थान है आपके देहरादून में। अड़तालीसवां पॉइंट, फूलों का रंग किसके कारण होता है? तो एंथ्रोसाइनिन जो वर्णक है उसके कारण फूलों का रंग होता है। ठीक है, उनपचासवां पॉइंट, जल में उग, पौधे उगना क्या कहलाता है? हाइड्रोपोनिक्स। ठीक है, पचासवां पॉइंट है, फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में किसका उपयोग किया जाता है? तो एथिलीन का उपयोग किया जाता है। इक्यावनवा पॉइंट है आपके, थार मरुस्थल की हरियाली बनती है तो अरुद बीज से। ठीक है, तो इक्यावन महत्वपूर्ण पॉइंट देख लिया हमने वनस्पति विज्ञान से संबंधित। तो एसिटिलीन से फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में उपयोग किया जाता है। ठीक है, बावनवा पॉइंट है आपके, पौधे द्वारा नाइट्रोजन को किस रूप में लिया जाता है? तो नाइट्रोजन को नाइट्रेट के रूप में पौधे ग्रहण करते हैं। तिरपनवा पॉइंट है आपके, अंतरिक्ष यात्री अपने केबिन में कौन सा शैवाल उगाते हैं? तो क्लोरेला शैवाल उगाते हैं। चौपनवा पॉइंट है आपके, कवक के अध्ययन को कहते हैं, तो कवकों के अध्ययन को कहते हैं माइकोलॉजी। ठीक है, पचपनवा प्रश्न है, कवक में संचित भोजन होता है, तो ग्लाइकोजन के रूप में कवकों में संचित भोजन जो रहता है वह पाया जाता है। ठीक है, छप्पनवा प्रश्न है, पौधे की आयु निर्धारण की विधि को कहते हैं, तो डेंड्रोकोलॉजी जो है पौधे के आयु के निर्धारण की विधि को कहा जाता है। सत्तावनवा पॉइंट है आपके, पौधे की वृद्धि को नियंत्रित करने वाले हार्मोन्स होते हैं, तो ऑक्सिन जो हार्मोन है वह पौधे की वृद्धि को नियंत्रित करते हैं। ठीक है, अट्ठावनवा पॉइंट है आपके, ऑक्सीजन का निर्माण होता है, तो पौधे के ऊपरी भाग में ऑक्सीजन का निर्माण होता है। ठीक है, आगे देखते हैं, तो इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट और देख लेते हैं वनस्पति विज्ञान से संबंधित। तो पौधे में आरएनए व प्रोटीन बनाने में सहायक होता है, तो साइटोकाइनिन जो हार्मोन है आपके वह पौधे में आरएनए व प्रोटीन का निर्माण करता है। साठवां पॉइंट है आपके, वृद्धि हार्मोन किसे कहते हैं? तो आपके जो एब्सिसिक अम्ल हैं इसको कहते हैं हम वृद्धि हार्मोन। ठीक है, इकसठवां पॉइंट है आपके, पौधे में जख्म भरने का काम करता है, तो ट्राउमेन जो है वह आपके पौधे में जख्म भरने का काम करता है। बासठवां पॉइंट है हम आपके, तंबाकू की पत्तियों में होने वाले रोग का वायरस है, तो टोबैको मोज़ेक वायरस।
तिरसठवां पॉइंट है आपके, पौधे में एकमात्र हार्मोन जो गैसीय अवस्था में पाया जाता है उसे कहते हैं हम एथिलीन। चौसठवां पॉइंट है आपके, फूलों को खिलाने वाले हार्मोन को कहते हैं तो फ्लोरिजेन। पैंसठवां पॉइंट है आपके, लौंग प्राप्त होती है तो फूल की कली से। ठीक है, तो दोस्तों आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। नेक्स्ट मिलते हैं इसी प्रकार की दूसरी क्लास के साथ, जिसमें हम जो हमारे जीव विज्ञान या बायोलॉजी से संबंधित जो भी टॉपिक आपके शेष बचे हैं उनके वन लाइनर क्वेश्चन के बारे में। तो वीडियो।